केतार लोक आस्था के महापर्व छठ के लिए प्रसिद्ध भगवान भास्कर नगरी नारायण वन को दुल्हन की तरह सजाया गया। छठ व्रतधारी श्रद्धालुओं का आगमन नारायण वन में गुरुवार सुबह से ही शुरू होने लगा। मंदिर निर्माण कमेटी के अध्यक्ष उमाशंकर चौबे ने बताया कि भास्कर नगरी नारायण वन में हजारों श्रद्धालुओं का प्रत्येक वर्ष आगमन होता है। यहाँ झारखंड समेत सीमावर्ती प्रदेश बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के काफी काफी श्रद्धालु आते हैं। श्री चौबे ने बताया कि जो भी श्रद्धालु सच्चे मन से कामना लेकर यहाँ आते हैं उनका कामना अवश्य ही पूर्ण होती है। उन्होंने बताया कि यहाँ प्रत्येक वर्ष पुत्र रत्न की अभिलाषा लेकर आई माताएं बहनें को पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। प्रत्येक वर्ष मंदिर परिसर में माताएं बहनें की गोद भरती है। मंदिर निर्माण कमेटी के संरक्षक योगेंद्र सिंह ने बताया कि लोक आस्था का छठ पर्व मुकुंदपुर स्थित नारायण वन में आठ दशकों से छठ पूजा का आयोजन होता है। इस बार कोविड नाइन्टीन को देखते हुए खास ध्यान रखा गया है। संरक्षक अजय वर्मा ने बताया कि सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार अक्षरशः पालन किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते रफ्तार को देखते हुए सैनिटाइजर, मास्क का उचित व्यवस्था की जाएगी। साथ ही मंदिर परिसर में सुरक्षा, स्वास्थ्य, शुद्ध पेयजल, लाइट, पार्किंग का भी प्रशासन एवं कमेटी के द्वारा कर ली गई है। बता दें कि भास्कर नगरी स्थित सूर्य मंदिर नारायण वन मुकुंदपुर में पिछले आठ दशक से छठ महापर्व मनाया जा रहा है। मंदिर निर्माण कमेटी के संरक्षक रामप्रवेश वर्मा ने बताया कि श्री कृष्णानंद ब्रह्मचारी मुकुंदपुर के पड़ोसी गांव में यज्ञ कराने आए थे। तभी उनको सपना आया कि मुकुंदपुर के दक्षिण में भगवान सूर्य की प्रतिमा मिट्टी में भूत गढ़वा नामक जगह पर दबे हुए है। श्री ब्रह्मचारी ने गांव वालों को लेकर भूत गढ़वा नामक जगह पर आकर मिट्टी खोदवाए, तब भगवान सूर्य की प्रतिमा मिली। तभी से इस भूत गढ़वा नामक स्थान को बदलकर नारायण वन से प्रसिद्ध हुआ।
लोग आते हैं और साथ ही थाना प्रभारी महोदय से भी हम लोगों ने आग्रह किया है कि महिला पुलिस बल, सुरक्षा बल को अधिक से अधिक तैनात करके यहाँ के विधि व्यवस्था के संधारण करने में हम लोगों का सहयोग करेंगे, वो भी मेरा सहयोग करेंगे। इन्हीं चंद बातों के साथ आप तमाम लोग जो आए हैं उनका स्वागत करते हुए आप लोगों का जो सहयोग मिल रहा है इसके लिए मैं कमेटी की ओर से आप सभी लोगों को धन्यवाद देते हुए आज इस प्रेस वार्ता के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि यह जो मंदिर है यह केतार प्रखंड का धरोहर है। केतार प्रखंड की पहचान अगर है तो माँ भगवती मंदिर केतार और सूर्य नारायण मंदिर मुकुंदपुर से, और यह केतार प्रखंड का हृदय स्थली है। सूर्य नारायण मंदिर और माँ भगवती मंदिर, इन दोनों के गरिमा को बनाए रखने की जिम्मेवारी केतार प्रखंड के एक एक लोग, हम लोग दल, पार्टी, जात पात, धर्म सबसे ऊपर उठकर इन दोनों धरोहर को बचा के अगर हम लोग रखते हैं, इसको बढ़ाने में सहयोग करते हैं, तो केतार का नाम पूरे देश में आएगा, देश के मानचित्र में आएगा। हम केतार प्रखंड के सभी दल, सभी संगठन के लोगों से, सभी जनप्रतिनिधियों से, समाज सेवियों से आग्रह करेंगे कि कल जो मेला लगेगा, कल जो व्रत का त्योहार यहाँ मनेगा, उसमें कमेटी आप तमाम लोगों को सादर आमंत्रित करती है और आप तमाम अतिथियों का जितना बन सकेगा उतना हम लोग सहयोग करेंगे। धन्यवाद। जय छठ मैया।